मैं Mohan sir Chandrakar sir class में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। प्यारे बच्चों, हम लोग इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल के द्वारा आयोजित हायर सेकेंडरी परीक्षा 2024 के बारे में। विषय भौतिकी, unit 5, विद्युत चुंबकीय तरंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। आप लोगों को बहुत अच्छे से पता है, छोटा unit जरूर है, 3 अंक आने हैं, लेकिन ये बड़ा ही महत्वपूर्ण है, अपने दैनिक जीवन में बहुत ही ये काम आता है। तो आइए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, जो कि एक ही क्वेश्चन आना है 3 नंबर का, यहाँ पर क्वेश्चन की सिलसिला हम लोग प्रारंभ करें। सबसे पहला है विस्थापन धारा क्या है, इसकी आवश्यकता पर आपको प्रकाश जरूर डालना है, बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन आप जरूर देखें, आपको नजर आएगा दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है विद्युत चुंबकीय तरंगें क्या है, इसके गुणधर्म लिखिए। कम से कम 3 गुणधर्म आपको जरूर पता होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम क्या है, आवृत्ति के बढ़ते क्रम में इसको लिखना है। विद्युत चुंबकीय तरंगें आपको बहुत अच्छे से पता है, ये टोटल 7 होते हैं, आप लोगों को अच्छे से पता है, तो केवल नाम आपको लिखना है, नाम आपको केवल लिखना है इस क्वेश्चन में। जैसे आ, आप लोग लिखेंगे, सबसे पहले आप लोग लिखेंगे गामा किरणें, एक्स किरणें, पराबैंगनी तरंगें, दृश्य प्रकाश, अवरक्त प्रकाश, सूक्ष्म तरंगें व रेडियो तरंगें। ये कुल 7 विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम है। अब बात आती है, आपको स्क्रीन पर अब आपको एक चार्ट दिखाई दे रहा होगा प्यारे बच्चों। ये जो 7 विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम हैं, इन सातों में से कोई एक को आपको दिया जाएगा, कोई भी सेट हो, तीनों सेट में अलग-अलग आएंगे, कोई भी एक विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम को आपको दे दिया जाएगा। बोले सर फिर क्या करेगा, और उसमें 3 बातें पूछी जाएगी, 3 बातें पूछी जाएगी। हो सकता है आपको इस विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम का जो तरंगदैर्ध्य का रेंज है वो पूछ दे। दूसरा, वहां पर इस विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम का सातों में से कोई एक जो भी दिया है उसके आविष्कारक का नाम पूछा जाता है। साथ ही साथ इस विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम को प्राप्त करने का साधन क्या है, सोर्स, सोर्स भी आपको पूछा जाता है।
इसके बाद इस विद्युत चुंबकीय तरंग का जो आपके सेट में आएगा उसका प्रॉपर्टीज क्या है, अर्थात उसका गुणधर्म क्या है। साथ ही साथ जो हमेशा पूछा जाता है वो ये है कि इसका अनुप्रयोग क्या है, इस विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम का क्या अनुप्रयोग है। उदाहरण के तौर पर मैं बात करूं, जैसे आपको पूछ दिया गया है रेडियो तरंगों का वर्णन निम्न पदों में कीजिए, तरंग दैर्ध्य का परास क्या है, इसके आविष्कारक कौन है, इसके स्रोत क्या है, इसके प्रमुख गुण क्या है, इसके अनुप्रयोग क्या क्या है, इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जरूर आप इन सातों का तैयार कर लीजिएगा। सातों में से आप स्क्रीन पर देखिएगा तो रेडियो तरंग पिछले साल आया था, सूक्ष्म तरंगे भी पिछले साल पूछा गया था और रक्त तरंग भी पिछले साल पूछा गया था। तो इस साल के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण आपका बनता है दृश्य प्रकाश, इसकी तैयारी आप लोग कर लेंगे। दृश्य प्रकाश का जो रेंज है वो आपको दिया गया है, आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। इसका आविष्कारक न्यूटन, ये भी आपको दिखाई दे रहा होगा। इसका उपयोग भी आपको पता है, वस्तु को देख करके हम उसका अध्ययन कर पाते हैं, तो इसका तैयारी आप लोग करेंगे। साथ ही पराबैंगनी तरंगें, इसका भी तैयारी आप लोग करेंगे। एक्स किरण का भी तैयारी आप लोग करेंगे, गामा किरण का भी तैयारी आप लोग करेंगे। चार बिंदु में याद रखिए, पहला इसका परास, तरंगदैर्ध्य का परास, दूसरा इसका आविष्कारक कौन है, और तीसरा इसका स्रोत क्या है उत्पन्न करने का, और चौथा और महत्वपूर्ण चीज इसका उपयोग क्या है। तो उम्मीद करता हूं ये जो सात विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम है इसकी तैयारी इन चार बिंदुओं में आप जरूर करेंगे। चलिए क्वेश्चन को आगे बढ़ने दीजिए। क्वेश्चन आगे बढ़ेगा तो कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन और है तीन नंबर का, उसको आपको ध्यान देना है। चलिए तो एक क्वेश्चन <laughs> एक क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सेवन आपका स्क्रीन पर अब आ गया होगा। क्वेश्चन है, प्रकाश की और रेडियो दूरदर्शी पृथ्वी पर बनाए जाते हैं, किंतु एक्स किरण की खगोलिक पृथ्वी की परिक्रमा कर रहे कृत्रिम उपग्रह से ही संभव है। इसका कारण आप जरूर खोजने का प्रयास करेंगे और यहाँ पर उसका कारण भी जरूर मिल जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन, बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन जिसके बारे में आपको तैयारी करना है, वो है क्वेश्चन नंबर इलेवन, ग्यारह। देख रहे हैं आप लोग, रडार प्रणाली में सूक्ष्म तरंगों का उपयोग किया जाता है, क्यों? इसका कारण आपको जरूर बताना है। अगला बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कोहरे में संकेत के रूप में किन तरंगों का उपयोग किया जाता है और क्यों किया जाता है, ये भी आपको जरूर तैयार कर लेना है। चलिएगा अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, प्रकाश निर्वात में संचरित हो सकता है किंतु ध्वनि नहीं, कारण भी आपको जरूर खोजना है। प्यारे बच्चों, ये बड़ा सा छोटा सा unit, तीन नंबर का बड़ा ही महत्वपूर्ण unit इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, निश्चित रूप से आपका स्कोर को आगे बढ़ाने में जरूर मदद करेगा। यदि ये वीडियो पसंद आए, आपके मन मुताबिक क्वेश्चन लगे, आप लोग बहुत अच्छे से तैयारी कर पाए, तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए ताकि अगला जो वीडियो है वो आपके घर तक आपको सूचना के रूप में मिल जाए। चलिए अगला unit में हम लोग चर्चा करेंगे अगले unit की। Thank you.